Work 27 creating multiple stock categories Cello, Apsara and Parker. तो जिस प्रकार से हम लोगों ने मल्टीपल स्टॉक ग्रुप बनाया था, उसी तरह से हम लोग मल्टीपल स्टॉक कैटेगरीज भी बना सकते हैं। तो अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं कि आपका स्टॉक कैटेगरी का विंडो खुला हुआ है। ये विंडो स्टॉक कैटेगरीज का है। तो यहाँ से तो हमें बाहर निकलना होगा। तो बाहर निकलने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि कीबोर्ड का कीबोर्ड का हम लोग एस्केप बटन प्रेस करते हैं। तो चलिए कीबोर्ड का एस्केप बटन प्रेस करते हैं। एस्केप बटन प्रेस करते ही क्विट का ऑप्शन आया, पुनः एस्केप प्रेस किए तो अब हम लोग स्टॉक कैटेगरीज में आ गए हैं। अब यहाँ डाउन एरो से नीचे आते हैं मल्टीपल स्टॉक कैटेगरीज में और यहाँ क्रिएट पर इंटर बटन प्रेस करेंगे। ये जो क्रिएट है यहाँ पर अब हम लोग क्या करेंगे, इंटर बटन प्रेस करेंगे। प्रेस करते हैं। अब यहाँ Under Categories में, Under Categories में आप देख रहे हैं कि यह आपका लिस्ट ऑफ कैटेगरीज है। तो इस लिस्ट ऑफ कैटेगरीज में आपका एक नेटराज है जो पहले हम लोगों ने बनाया था और दूसरा ऑल आइटम्स है। तो हम लोग यहाँ पर Under Category में क्या करेंगे, ऑल आइटम्स को सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, ऑल आइटम्स को सेलेक्ट करते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इंटर बटन प्रेस किए, आप देखिए नेम ऑफ कैटेगरी में हम लोग आ गए हैं। अब यहाँ टाइप करते हैं Cello, C E double L O, Cello, enter button press किए तो अंडर में चले आए। अब यहाँ प्राइमरी ले लेते हैं, प्राइमरी। नेक्स्ट हम लोग टाइप करते हैं Apsara, इंटर बटन प्रेस किए, फिर प्राइमरी, फिर हम लोग लेते हैं पार्कर, इंटर प्राइमरी और पुनः इंटर प्रेस किए। तो अब हम लोग आ गए एक्सेप्ट यस या नो, एक्सेप्ट करते हैं इंटर बटन प्रेस करके, एक्सेप्ट यस, हमारा यह स्टॉक कैटेगरीज तीनों का तीनों बन गया।